सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए।
Hello and welcome to loveneeshsirkiclass. This is Directorate of Education GNCT of Delhi's worksheet, worksheet number 20, and it is only for class 6 students. It has taken from the subject English and we will learn and understand some exercise related to poem The Kite. आज की इस वर्कशीट में हम काइट पोएम से रिलेटेड कुछ एक्सरसाइजेज, कुछ एक्टिविटीज करेंगे जो कि बहुत ही मज़ेदार होने वाली हैं। तो आपको भी इसको करने में बहुत मज़ा आएगा। So now let's start and understand with me. As you all know कि आपको ये पता है कि लास्ट वर्कशीट्स में हमने काइट पोएम को बहुत अच्छे से समझा है, उसके मीनिंग को बहुत अच्छे से समझा है। आज हम उसी से रिलेटेड कुछ एक्सरसाइजेस करेंगे। So let's find what is the first exercise. Think of some special days in an year when people fly kite. यानी आपको कुछ स्पेशल डेज बताने जो कि साल में ऐसे आते हैं जिस दिन लोग पतंग उड़ाते हैं। Also colour the kite given. साथ में जो पतंग दे रखी है उसको आपने बहुत सुंदर से कलर भी करना है जैसा कि मैंने किया है। फिर आपको क्या करना है, अब ढूंढते हैं कि वो कौन से डेज होते हैं। देखिए 15 अगस्त तो हमें पता ही पता है, लेकिन आप क्या आप जानते हैं कि 14 जनवरी जिसको हम मकर संक्रांति कहते हैं, 14 जनवरी Makar Sankranti also known as kite flying festival. जो 14 जनवरी को मकर संक्रांति होती है उस दिन भी लोग बहुत सारे, खास तौर से गुजरात में तो ये फेस्टिवल बहुत ही अच्छे से मनाया जाता है। वहाँ पे सब लोग, चाहे बच्चे हों, बड़े हों, कोई लेडी हो, जेंट्स हों, कोई भी हो, सब लोग इसको पतंग को उड़ाते हैं। And then another day is fifteen August. As we all know fifteen अगस्त को तो बहुत सारे इवन पूरे इंडिया में काइट फ्लाइंग की जाती है। And the next day is Pongal. Pongal is also celebrated in South India. देखिए 14 जनवरी को ही जब हम नॉर्थ इंडिया में मकर संक्रांति को मना रहे होते हैं, सेलिब्रेट कर रहे होते हैं, तभी साउथ इंडिया में पोंगल एक और फेस्टिवल है, उसको वो लोग सेलिब्रेट कर रहे होते हैं और उस दिन भी वो लोग काइट फ्लाइंग करते हैं। तो इस तरीके से there are 3 special days in an year when people fly kite. और इस तरीके से जैसे मैंने करने की कोशिश की है, आप भी इस काइट को आप कलर करें, बहुत अच्छे से कलरफुल बनाएं ताकि वो बहुत ही सुंदर लगे। And then question number 1 is complete the following sentences with the help of the words given in the box below. तो देखिए नीचे एक बॉक्स दे रखा है, उसमें कुछ वर्ड्स दे रखे हैं, उनकी हेल्प से आपको जो फॉलोइंग सेंटेंस है उनको पूरा करना है। तो देखें वो बॉक्स में कौन-कौन से वर्ड्स हैं।
So these are the words जिनकी हेल्प से आपको ये फिलिंग द ब्लैंक्स पूरे करने। जैसे फर्स्ट इज, आप देखेंगे a dash kite looks bright in the sky as it dips and dives. तो कैसी काइट बहुत अच्छी लगती है, ब्राइट लगती है स्काई में जब वो dive and dip, dips and dive करती है। तो अ न्यू काइट, न्यू, यहाँ से हम न्यू को चूज कर लेंगे। उसके बाद it pulls it strings and flies like a dash on waves. वो जब, अ, उसका धागा हम उसको खींचते हैं और वो उड़ती है तो कैसे उड़ती है, जैसे कि कोई शिप वेव पर, जो लहरों पर चल रहा हो, तो हम यहाँ से शिप को चूज कर लेंगे। फिर इसके बाद है the wind helps it ride and reach the maximum. जो विंड होती है वो उसकी हेल्प करती है राइड करने में यानी उड़ने में, and reach the maximum height, और उसको हाइट तक पहुँचने में बहुत हेल्प करती है इन द स्काई, स्काई में। The kite rest at the top in the sky. Kite क्या करने लग जाती है फिर एक समय के बाद टॉप पर रेस्ट करने लग जाती है व्हेन द विंड फॉल्स, यानी जैसे ही विंड आएगा इसमें कि जैसे ही हवा थोड़ी सी कम होती है ना, तो हमें लगता है कि जैसे काइट वहाँ पर रेस्ट करने लग गई। जैसे हम बोलते हैं ना, ओहो हमारी पतंग तो सुन्न हो गई, बिल्कुल बिल्कुल तन गई एकदम, तो उसको हम बोलते हैं कि जैसे वो रेस्ट कर रही है, ऐसा लगता है। यू विंड द, क्या आएगा, string of the kite. String को चूज करेंगे, you wind the string of the kite when it was slacks. When a new wind, जब एक नई हवा फिर से आती है, ब्लोज, बहती है, when a new wind blows you unwind it again. जैसे ही एक नया हवा का झोंका आता है तब आप उसको क्या करते हैं, फिर से उड़ाते हैं। The new wind fills the wings of the kite with, with air, yes, and it goes up again. और जैसे ही नई हवा का झोंका आता है वो पतंग के एक तरह से पंख बना देता है, हवा के पंख, और, अ, हवा के साथ साथ वो फिर और दोबारा से ऊँची ऊंचाई पर चली जाती है। Now the question number 2, match the following words, match the following words from the poem in column A to their meanings in column B. यानी आपको क्या करना है कि नीचे कॉलम ए में कुछ वर्ड्स दे रखे हैं और कॉलम बी में उनके मीनिंग दे रखे हैं। आपको सही वर्ड को सही मीनिंग के साथ मैच करना है। तो let's see, first word is crest. आप बताइए, मैंने जब पोएम समझाई थी तब भी मैंने समझाया था क्रीस्ट का मतलब क्या होता है। क्रीस्ट का मतलब होता है द हाईएस्ट पॉइंट, यानी बिल्कुल मैक्सिमम हाइट पर जब पहुँच जाती है तो हम उसे क्रेस्ट कहते हैं। फिर है एक रेगेडर। रेगेडर, ये भी वर्ड आया था लास्ट में कि जब हमारी पतंग फंस जाती है तो वो रेगेडर मतलब अगलियर, यानी बहुत ही गंदी लगती है, वो चीज़ किसी को भी पसंद नहीं होगी। Next word is flaps. Flaps means Flutters. Flutters मतलब जब वो फटफटा जाती है, बिल्कुल छिन भिन हो जाती है। And the fourth word is slack. Slack का मतलब होता है लूज होना। जब आ, कि जब आपने अभी हमने ऊपर समझा था कि जब हवा बिल्कुल डाउन होने लग जाती है और स्लैक्स, तो हमारा वो मांझा भी फिर वो लूज होना शुरू हो जाता है, जो धागा स्ट्रिंग होता है वो। Now the question number three is pick and write the rhyming words with the help of the poem. आपको यहाँ पर एक वर्ड दे रखा है, उसका राइमिंग वर्ड पोएम में से ही चूज करना है। तो first word is new. New का राइमिंग वर्ड, न्यू के जैसे साउंड वाला, blue, yes. Second is tail, उसका राइमिंग वर्ड क्या होगा? सेल। सी इज ब्लोज, इसका राइमिंग वर्ड गोज, दोनों की सेम साउंड लग रही है ना। And the D is sea, और उसका rhyming word tree. So now that's all for this worksheet. अगर मेरे इस तरह समझाने से आपको थोड़ा सा भी समझ में आया हो तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बहुत ज़्यादा शेयर भी कीजिए। और हाँ, मेरे साथ इसी तरह वर्कशीट को समझते रहिए, लेकिन ध्यान और मन लगाकर पूरी मेहनत और लगन के साथ पढ़ते रहिए। And if you want to protect from corona virus then please wear a mask, क्योंकि जब तक दवाई नहीं तब तक कोई ढिलाई नहीं। Thank you very much.